तो सबसे पहले तो मैं आपको एक क्लच की आवाज़ सुनाता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये वीडियो आपके काम की है भी या नहीं है, क्योंकि क्लच की आवाज़ जो होती है वो अलग अलग तरह की आती है अलग अलग गाड़ियों में। तो पहले मैं इस गाड़ी में आपको आवाज़ सुना देता हूँ, तब आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा कि ये वीडियो आपके काम की है या नहीं है, सो that कि टाइम वेस्ट ना हो फालतू में।
क्लच दबाना, छोड़ दो।
तो अभी मैं गाड़ी के इंजन बे में आके और यहाँ पे जो गियर बॉक्स है उसके पास में आके वीडियो बना रहा हूँ और आवाज़ जो है आप क्लियरली सुन सकते हैं किस तरह की आ रही है। ये जो केबल है, एक क्लच की केबल है, जिस टाइम पे प्रेस कर रहे हैं और रिलीज़ कर रहे हैं उस टाइम पे क्लच की जो है नॉइस आ रही है बहुत ज़्यादा कचर कचर की, मतलब कटर ऐसे करके आवाज़ आ रही है। तो एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ, एक बार देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। अगर इसी तरह की अगर आपकी गाड़ी में आवाज़ है तो आज कोशिश करेंगे कि ये बहुत ही ईजिली, बहुत ही चीप आपकी गाड़ी में ठीक हो जाए।
रिलीज।
मेरी गाड़ी में बेसिकली तब आती है जब गाड़ी थोड़ी सी चल लेती है, मतलब ज़रा गर्म हो जाती है। ठंडी गाड़ी जिस टाइम पे हो जाएगी तभी आवाज़ फिर से चली मतलब बंद हो जाती है। तो अगर इस तरह की आवाज़ें अगर आपकी गाड़ी में आ रही है तब बहुत लंबा खर्चा पड़ जाता।
Press, <laughs> release, press, release, okay.
अब ये आवाज़ के मेनली दो तीन कारण होते हैं। पहला कारण तो ये है कि मान लीजिए आपका अंदर में क्लच पेडल है, उसके बुश में से आवाज़ आ रही हो, पर वो आपको कैबिन के अंदर आएगी। दूसरा हो सकता है आपकी केबल जो है वो पुरानी हो चुकी हो, जंग लग चुका हो, वहाँ जाम हो गई हो, वहाँ से आवाज़ आती हो केबल में से। केबल भी ठीक है, अगर आपका क्लच पैडल भी सही है, बुश वहाँ पे अगर आपने ग्रीसिंग करके देख लिया और आपको कन्फर्म है कि आपका इंजन में से मतलब गियर बॉक्स में से ही आवाज़ आ रही है, तब आपको समझ जाना है कि यहाँ पे जो इसकी पिवट है और साथ में जो आपका फॉर्क है क्लच का, वहाँ से आपको ये आवाज़ आ रही है, क्योंकि टाइमिंग वहाँ पे जो ग्रीस होती है वो ख़त्म हो जाती है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इन कामों के लिए गियर बक्से उतरते हैं। मैं बिना गियर बॉक्स उतारे यहाँ पे इसको ठीक करने की आज कोशिश करूँगा। याद रखिएगा ये एक एक्सपेरिमेंटल वीडियो है, आपको आने वाले टाइम में लगभग चार पाँच महीने बाद में मैं फिर से फीडबैक दूंगा, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। नहीं तो आप कोई बात नहीं, सर्च करके भी वापस चैनल पे आ सकते हैं, देख सकते हैं, या फिर मेरे से वैसे भी कमेंट करके पूछ सकते हैं कि सर फीडबैक क्या रही है चार पाँच महीने बाद में, क्या ये आपको नुकसान तो नहीं किया कहीं, जो आज मैं एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ, सो that कि आपको पता लगे कि ये चीज़ें जो मेरी हैं वो सही बैठी या नहीं बैठी, जो आज मैं कांड करने वाला हूँ, बिना गियर बॉक्स खोले इसको ठीक करने की कोशिश करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे काम करने के लिए थोड़ी जगह बना लेता हूँ। तो अपनी जो एयर फिल्टर की मेरी असेंबली है इसको मैं निकाल लूँगा, तो गियर बक्से के साइड में मेरे को काम करने के लिए थोड़ी सी जगह मिल जाएगी। ये मेरी कूलेंट वाली पाइप है जो होस पाइप है अंदर से आ रही है डैशबोर्ड में से, और साथ में ये मेरा जो कपलर है ये रिवर्स स्विच का है। तो इन दोनों को निकाल लूँगा, थोड़ी सी जगह मिल जाएगी। साथ में जो केबल है मेरी क्लच की, इस केबल को भी मैं निकाल लूँगा हल्का सा बाहर खींच के, तो थोड़ा सा क्या है यहाँ पे स्पेस बन जाएगा ईजी वर्क के लिए। अब आपको ध्यान देना है यहाँ पे आपको ये रबड़ का जो बूट लग रहा है ना, एक्चुअल में यही सबसे बड़ा कल्प्रिट है। ये एक्चुअल में डस्ट कैप है और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है इसी में से डस्ट अंदर जाती है आपके गियर बॉक्स के अंदर में।
तो ये जो यहाँ से डस्ट जाती है वो ही अंदर कांड करती है, आवाज़ें ववाज़ें आना और अंदर में रस्टिंग वगैरह पैदा करना, ये इसी का सारा खेल है। और अंदर में आप देखेंगे, मैं अंदर दिखा रहा हूँ अभी आपको गियर बक्से के अंदर ये डस्ट कैप निकाली जहाँ से मैंने, वहीं से आपको दिखा रहा हूँ। कैमरा लेके जाना बहुत ही मुश्किल है। आप यहाँ पे देखेंगे कितनी ज़्यादा गंदगी जमा हुई है, ग्रीस एकदम ख़राब हो चुकी है। साथ में मेरी जो प्रेशर प्लेट है ऊपर में आप देखेंगे उसकी जो केसिंग है वहाँ पर भी रस्टिंग लग चुकी है, मतलब <laughs> मेरी क्लच प्लेटें भी और जो प्रेशर प्लेट है वो भी ऑलमोस्ट बदलने वाली हो चुकी है इसी कारण से, क्योंकि यहाँ से पानी और साथ में जो डस्ट है वो अंदर इंट्रूड की है। और कहाँ से इंट्रूड की है? डस्ट कैप में से। तो भाई वो डस्ट कैप का फ़ायदा क्या है यार, देख रहे हैं अंदर में सारा जंग पकड़ा हुआ है और नीचे में जो ग्रीस है वो ख़राब हो चुकी है, वहाँ पे बहुत सारी धूल मिट्टी जमा हो चुकी है। तो यहीं से एक्चुअल में आवाज़ आती है। और साथ में जो आपका फॉर्क है, कुछ गाड़ियों में टन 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 की आवाज़ आती है और क्लच पैडल दबाने पर वो चली जाती है, उसका कारण भी यही रहता है। एक्चुअल में यहाँ पे जो ग्रीस है देख रहे हैं बिल्कुल ही ख़त्म ही हो चुकी है और पूरी यहाँ पे धूल मिट्टी है। तो जिस टाइम पे गाड़ी गर्म होती है, लोहे का सिंपल सा मैकेनिज्म है, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। जिस टाइम पे ठंडा होता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, एक्सपेंड करता है जिस टाइम पे गर्म होता है। तो उसी का खेल है। यहाँ पे जो गंदगी है इसको मैं साफ़ करने वाला हूँ अभी। तो ये जो गंदगी है यहाँ उससे साफ़ करने से पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा मैकेनिज्म दिखा देता हूँ। अभी मैंने गाड़ी स्टार्ट की, स्टार्ट करने के साथ में जो बैरिंग घूम रहा है छोटा सा, ये रिलीज बैरिंग है जो आपकी क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट के साथ में घूम रहा है। तो ये रिलीज बैरिंग जो होता है इसकी आवाज़ होती है ज़्यादातर, बट रिलीज बैरिंग को एक्चुअल में जिस टाइम पे भी ये रिकमेंड किया जाता है कंपनी की तरफ से कि जब भी आप इस चीज़ों को खोलें, जब भी गियर बक्सा उतरता है तो रिलीज बैरिंग भले ही अच्छा हो, कंपनी ये कहती है कि इसको रिप्लेस ही करना है। और ये सत्रह सौ अठारह सौ रुपये का आता है लगभग, मतलब लगभग डेढ़ हज़ार से तो ऊपर ये इतना कन्फर्म है मुझे, और लगभग तेईस सौ चौबीस सौ रुपये की आपकी क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट है। तो ये सब मैं पचड़ों में नहीं पड़ने वाला हूँ अभी। क्लच और प्रेशर प्लेट मेरी दोनों सही है, एकदम फर्स्ट क्लास है, भले ही वहाँ पे जंग लगा हुआ है। रिलीज बैरिंग जो है ये भी मेरा अभी काम करने वाला है क्योंकि इसको मैं अभी ग्रीसिंग करने वाला हूँ। तो ये मैकेनिज्म आप देखेंगे अभी इसमें प्ले है बहुत ज़्यादा। जो आपका फॉर्क है यहाँ पे प्ले देख रहे हैं कितना हिल रहा है, दबाने पे एकदम नहीं हिलेगा, जैसे मैं छोड़ दूंगा वैसे ही यहाँ पे प्ले आ जाती है। तो यही प्ले जो होती है वो टन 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 की आवाज़ करती है। इसको साफ़ करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे जो कार्बोरेटर क्लीनर होता है आपका, मतलब आपका जो थ्रोटल बॉडी क्लीनर है उसका यूज़ कर रहा हूँ। देख रहे हैं कि स्प्रे करते ही तुरंत सूख जाता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यही है कि देख रहे हैं जैसे ही मैं स्प्रे कर रहा हूँ हल्का सा, ये तुरंत सूख रहा है। तो ठंडी गाड़ी में मैं यहाँ पे आ, कोशिश करूँगा, जब भी आप कोशिश करिए कि थोड़ी सी ठंडी हो गाड़ी तभी इसको यूज़ करिए, नहीं तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, हालांकि कोई परेशानी ज़्यादा बड़ी है नहीं। तो इसको स्प्रे करके मैं यहाँ से जितना भी कार्बन वार्बन कचरा वचरा जो भी धूल मिट्टी है उसको क्लीन करने की कोशिश कर रहा हूँ। आप डब्ल्यू डी फोर्टी का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ सर, ये जो मैं काम कर रहा हूँ ना, आप जिस टाइम पे काम करेंगे वीडियो बनाने की हल्की सी कोशिश करिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि इस वीडियो को बनाने में कितनी मेहनत लगी है। काइंडली यार एक लाइक ठोक के जरूर जाना भाई के लिए, मनोबल बढ़ता है यार। कोशिश करना एक बार वीडियो बनाने की, आप जरूर पक्का लाइक करने आओगे। तो यहाँ पे मैंने क्लीनिंग कर ली है, क्लीनिंग वाला पार्ट हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है जितना हम कर सकते हैं, और ये नुकसान भी नहीं करेगा क्योंकि जितना भी था वो उड़ जाएगा मसाला। अब मैं यहाँ पे ग्रीस यूज़ कर रहा हूँ सिलिकॉन वाली, आप नॉर्मल ग्रीस भी यूज़ कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। मेरे पास में अवेलेबल है इसलिए मैं Silicon Grease का यूज़ कर रहा हूँ हाई टेम्परेचर का।
तो यहाँ पे मैंने ग्रीस ले ली है एक पेचकस की सहायता से। यहाँ पे जो मेरा पिवट है और साथ में जो फॉर्क है उसकी हाउसिंग पे यहाँ पे मैं ग्रीस लगा रहा हूँ और ग्रीस लगाने के बाद में मैं ऑलमोस्ट श्योर हूँ कि मेरा काम बन जाएगा। अब बात आती है कि कोई नुकसान तो होगा या नहीं होगा। तो जो भी नुकसान होगा मैं आपको आने वाले टाइम में अपडेट कर दूंगा। इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि ये एक्सपेरिमेंटल वीडियो है, इसको एक्सपेरिमेंट की तरह ही देखना। आ, चार पाँच महीनों बाद में आप मेरे से फीडबैक ले सकते हैं कि कुछ क्लच में प्रॉब्लम आई कि नहीं आई, आवाज़ दोबारा से आई या नहीं आई, ये सब चीज़ें मैं आपको अपडेट कर दूंगा। चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं भी किया है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको वैसे ही अपडेट कर दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ लीजिएगा। तो ये वाली जो आवाज़ है कचर कचर की, ये पहले कुछ इस तरह से आ रही थी और अभी जो इमीडिएट अपडेट है वो मैं आपको ये दिखा देता हूँ आवाज़ सुना के।
Press, release, press, release, press, release, okay.
तो अभी तक इस समय तक क्लच की आवाज़ जो है, जो वो नॉइस अभी आ रही थी, वो एकदम फिनिश हो चुकी है, मस्त एकदम काम हो चुका है। कुछ लोगों के मन में डाउट होगा भी ऐसा है कि क्लच स्लिप मार सकता है, बैरिंग में कोई दिक्कत आ सकती है, अंदर कचरे से कोई दिक्कत आ सकती है। ये सब चीज़ें मैं आपको अपडेट कर दूंगा आने वाले समय में। थोड़ा सा वक्त लगेगा भी, क्योंकि देखना भी पड़ता है ना कि क्या नुकसान हुआ है, क्या फ़ायदा हुआ है। तो उसके लिए खैर आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही रखा है मेरा, तो आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। इस तरह की छोटी छोटी वीडियोज़ मैं बनाता ही रहता हूँ। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, मेहनत काफ़ी लगी है और रिस्क भी लगाया है मैंने। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी इस वीडियो में, तब तक के लिए।